हालो दुबस्ट गुर्यूनिंग टॉलप्यूर्स एक इंपोरेंट इंपोर्मिशन आफसेट एरिया को आप इससा कवर अप कर सकते हैं अपसेट इससे कि द्राउन पूर में चोड़ते हैं पूरा वन विएच के पूर में पैसे रहे रहता फर्स्ट पूर में पूरा फुल कवर करना चाहते हैं तो वहांते अगर आप फुल कवर अप किये कर लिए समझ लिजे तो उस एडियो आप किस तरह सी उटिलाइस कर सकते हैं वह इस वीडियो में आपको इंपूर्मेशन देना चाहूंगा आइंड वीडियो को देखिए और वीडियो च्छाना तो लाइक शेर वो सब्सक्राइ क्या प्रावलम होता है और इसका सॉलिशन क्या है आपको देखिए जो वर्स यह जो है न रूम है रूम जो है यहां तक इन ग्राउंड फोर्म में पूरा एमटी है इसके नीचे कुछ भी नहीं है फुल एमटी है बट यहां पे जो लिया गया इधर जो यह आफसेट यह पिलर है फिर उसके अलावा भी सेम ऐसे इस इस इधर जो पिलर देखना है यहां तक दिवार बांद ले तो आपको भी कोई दिक्कत नहीं था बट इतना पूरा आफसेट एरिया को कवर अप करके जो बेडरूम का साइज ज्यादा बनाए गए यहां पर ऑके बट उससे एक डिसडवंटेज यह है जो कॉलम रहता है न दोस्तों को कॉलम आपको सिंगल पार्टिशन वाल यह तो दिक्को आता है तो ठीक है उस जैसे एरिया में जो आप चाहे तो डबल ले स पॉर्शन ठीक है उसको कवर अप किया गया बट उसके लाव इसका अपोजिट में भी सेम था वही प्राब्लम यहां पे भीचो बीच पिलर आया है तो इस पिलर को कवर अप पीछे की तरफ में भी आप आप से एरिया देते लगबग दो फिट उस दो फिट को कैसा कवर अ किया गए दिखेगा इधर जो है न यह बनाए गया कवर शेलूस बनाए गया तो उससे जो है करिब करिब देट फुट तक तो यह कवर अप कर लिया बाकी का थोड़ा सा बच गया था नव इंच वह जो पॉर्शन आपको दिख रहा है उस कॉलम को जो है फूरा कवर अप कि पर कर सकते हैं बट अब यहां पर देखेगा यहां पर भी सेम वही किया गया कवर अपको बीम दिख रहा है तो बीम के उपर दिवारा है तो और अच्छा रहेगा है बिगास बैलेंसिंग सही होता है अगर इंके बाजू के प्लॉट वाले बाप लिया तो इनके घर में ना लीजिए घर बादना है तो भी आइंड यहां पर इस तरह से लिए गए यह वहला पॉर्शन तेंगे दूस्ताओं तो कवरब कैसा करना और दिक्कत यह होता है आप दिखेगा यह फर्स यह ग्रानेट वह यह फिर टायल उसको भी उसको कट करना पड़ता है तो उधर थोड़ा वेश्टेज होए आपका हाँ यह है कि आपको जगह ज़्यादा मिल रहा है विगाउस यह शेलूज यहां पर चले गया बाकी का इतना पॉर्शन आपको मिल रहा है तो मान लीजेओ यहां पर भी आफसे टेर चोड़ते तो आपको जो है ना इतना यहां से लेके इधर तक आट फीट यह जो है दस फीट आट बहें दस का रूम मिलता था तो यहां पर जो आपको ज़्यादा मिल रहा है एडवांटेज जैसा एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनु होते हैं ओके सिर्फ एडवांटेज मिलना भी पॉजिबल नहीं है और कि यह जो आट पॉजिबल सब कुछ परफेक्ट नहीं हो सकता है किसी ने किसी में कॉम्प्रोमेस होना ज़रूरी है ओके तो उस आफसेट एरिया को यहां पर पिलर के बाद पिलर को पूरा फ़र्निचर लगाए गया फिर यहां पर एक मिरर बनाएगा इधर अब यह और एक क्वेशन आता है बेड कहां पर रखना वह भी दिखाते है ठीक है जोस्तों बेड जो है आपको इस पोर्शन में रखना नहीं पड़े यहां पर यह option आपको तो privacy कम होता है यहां पर तो रख नहीं रख सकते है विगोज उसको खोलना पड़ता है अगर sliding windows sliding doors रहते तो कर सकते थी कुछ दर्वाज यह बेड रख सकते है बट बेड जो है यहां तक last होना चाहिए इससे ज्यादा गए तो इधर फि झाल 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 झाल